हिंदू धर्म की अगर बात करें, हमारी परंपरा की अगर हम बात करते हैं, तो हर चीज के पीछे का एक आधार होता है, एक साइंस है, एक समझ है, एक मान्यता है। और उसी मान्यता के हिसाब से, उसी समझ के हिसाब से हम अलग-अलग पर्व और त्योहार मनाते हैं। तो आखिर रक्षाबंधन के पीछे क्या मान्यताएं हैं, पुराण क्या कहते हैं इसके बारे में, और इसका धार्मिक महत्व क्या है, सबसे पहले यही समझते हैं। देखिए, रक्षा करने और करवाने के लिए जो पवित्र धागा बांधा जाता है इसको रक्षा सूत्र कहते हैं। बहन बांधती है अपने भाई को ताकि भाई की रक्षा हो, और भाई अपनी बहन को वचन देता है कि जीवन में जब भी तुम्हें आवश्यकता पड़ेगी मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा। तो दोनों की रक्षा होती है, भाई की भी और बहन की भी। और ये जिस भाव से बनता है आगे चल के, वो भाव होता है रक्षा सूत्र के अंदर। उस भावना के वशीभूत होकर के ये रक्षा सूत्र बहनें अपने भाई को बांधती हैं। ये पवित्र पर्व श्रावण शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को मनाया जाता है। श्रावण महीने के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को रक्षाबंधन का पवित्र पर्व मनाया जाता है और इस बार ये पर्व 15 अगस्त को मनाया जा रहा है। 15 अगस्त को श्रावण शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा है और श्रावण शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को ही ये पर्व, ये त्योहार मनाते हैं। इस दिन बहनें अपने भाई की रक्षा के लिए उनकी कलाई पर रक्षा सूत्र बांधती हैं, अपनी भावना के साथ, अपने प्रेम के साथ, अपने व्यवहार के साथ। और भाई जो हैं वो अपनी बहनों को जीवन भर उनकी रक्षा का वचन देते हैं। इसके पीछे एक मान्यता है कि राजसूय यज्ञ जब करवाया महाराज युधिष्ठिर ने, तो भगवान कृष्ण शिशुपाल का वध कर दिए और भगवान कृष्ण के हाथ में चोट लग गई वध करने के दौरान। तो वहां पर जो द्रौपदी मौजूद थी उन्होंने अपने आंचल का टुकड़ा भगवान कृष्ण को बांध दिया। चूंकि भगवान कृष्ण की जो मान्यता है, जो परंपरा है, वो हमारे संस्कारों में सर्वाधिक है। हम कृष्ण के प्रति सर्वाधिक आसक्त हैं या कृष्ण के प्रति सर्वाधिक प्रेम में निमग्न हैं, इसलिए कृष्ण की तमाम परंपराओं को हम बड़े सहजता से स्वीकार करते हैं। चूंकि भाई बहन वहां से इंटर कर गए, इसलिए वहां से परंपरा शुरू हो गई कि बहनें अपने भाई को राखी बांधेंगी। अगर देखा जाए तो प्राचीन काल में, शुरुआती समय में ब्राह्मण अपने यजमानों को राखी बांध करके उनकी मंगल कामना करते थे।
क्योंकि रक्षा सूत्र कोई भी बांध सकता है, जो भी आपकी मंगल कामना करता है मंत्रों के साथ, भावना के साथ आपको रक्षाबंधन बांध सकता है। और ये बात जानिए कि सबसे पहली जो राखी थी वो इंद्राणी, जो कि इंद्र की पत्नी थी, उन्होंने इंद्र को बांधी थी देवासुर संग्राम के समय में, और इंद्र उसको बंधवा करके गए थे और विजयी भी हुए थे। यानी ऐसा नहीं है कि केवल बहन ही भाई को बांध सकती है। अगर आप अपने मित्र की रक्षा की कामना करते हैं, आप मित्र को बांध लें। कोई विद्वान अगर किसी की रक्षा की कामना करता है, कोई विद्वान बांध सकता है। पत्नी अपने पति की रक्षा की कामना करती है तो पत्नी भी बांध सकती है। चूंकि इसमें भगवान कृष्ण का फैक्टर इंटर कर गया, बहन भाई वाला फैक्टर आ गया, इसलिए ये पर्व बहन भाई तक सिमट करके रह गया। जबकि इस पर्व को अगर हम देखें और अगर हम समझें तो ये पर्व रक्षा करने की कामना का पर्व है, बहुत महत्वपूर्ण पर्व है। इस दिन एक और खास बात है, देखिए हमारी परंपरा जो शुरू होती है वो दरअसल वेदों से शुरू होती है। पुराण जो हैं वो वेदों को सरल भाषा में कहानियों के रूप में बताने के लिए बाद में आए। तो जो वेद हैं और वेद का पाठ जो होता है उसमें चार वेद है ना, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ऋग्वेद। तो जो यजुर्वेद का पाठ करते हैं जो ब्राह्मण, उसका पाठ आरंभ करते हैं श्रावण शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को, यानी रक्षाबंधन के दिन से यजुर्वेद का पाठ आरंभ किया जाता है। इसलिए ये बात भी समझिए कि अगर आप अपने बच्चे की या स्वयं की शिक्षा का आरंभ करना चाहते हैं तो उसके लिए भी श्रावण शुक्ल पक्ष की जो पूर्णिमा है, रक्षाबंधन का जो मौका होता है, वो काफी महत्वपूर्ण माना जाता है।